आज हम बनाने वाले एक बहुत ही मजेदार card game जिसका नाम है Chinese Poker. और इस game के अंदर जैसा कि पोकर शब्द आ रहा है तो ये casINO game है, बहुत ही मजेदार ये game है। हेलो दोस्तों, कैसे हो? मेरा नाम है rahul और आप देख रहे हैं the games unboxing चैनल। हम करते रहते हैं नए नए गेम्स की Unboxing.
Chinese Poker game को खेलने के लिए चाहिए कि हमको एक ताश की गड्डी, और इस game को दो से लेकर चार प्लेयर खेल सकते हैं। अभी हम इस game को तीन प्लेयर के बीच में खेल रहे हैं। चूंकि इस game का नाम पोकर है तो इसके अंदर royal flush, straight flush, flush और four of a kind, three of a kind और full house, two pair, one pair, high card, ये सबका लॉजिक चलता है। तो यदि आपको ये नहीं पता तो ये कैसे इनको काम में लेते हैं तो आप हमारी और वीडियोस देख सकते हैं। मैं आपको आई बटन पे एक वीडियो बता दूंगा, आप वहां से भी इन सारी चीज़ों को चेकआउट कर सकते हैं। कौन से पत्ते सबसे बड़े होते हैं और कौन से पत्ते सबसे छोटे होते हैं। इस game का सेटअप कैसे किया जाता है, कोई भी एक प्लेयर पत्ते बांट सकता है और फिर वो राउंड वाइज राउंड चलता रहेगा। नेक्स्ट वाला फिर प्लेयर टू बांटेगा, फिर प्लेयर थ्री बांटेगा। तो अभी इस game में प्लेयर वन इन पत्तों को बांट रहा है, बाकी पत्तों को हम रख देंगे। और ये अब हमारे game में कोई काम में नहीं आने वाले पत्ते, और सभी players अपने अपने पत्ते उठा लेंगे। और players को फिर करना ये है कि उन्हें पाँच, पाँच और तीन के कॉम्बिनेशंस बनाने हैं। पाँच वाला जो पहला पाँच बनेगा वो सबसे बेस्ट उसको पाँच बनाना है, फिर उसको जो दूसरा पाँच बनाना है वो उससे थोड़ा हल्का, और जो लास्ट का तीन होगा वो जो उसके बचे हुए पत्ते होंगे और कुछ भी नहीं बन रहा होगा तो वो उन पत्तों का होगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं हम पाँच क्या बना सकते हैं। तो सबसे पहले तो कोशिश आदमी को रॉयल फ्लश बनाने की करनी चाहिए, लेकिन हमारे पास कोई रॉयल फ्लश नहीं बन रहा है। हमारे पास इसके अंदर एक फ्लश जरूर बन सकता है क्योंकि हमारे पास पाँच पत्ते एक जैसे हैं, तो हम वो बनाने की कोशिश करेंगे। स्ट्रेट फ्लश भी हमारे पास नहीं बन रहा है इस game के अंदर। ये हमारा एक फ्लश बन गया है। तो फ्लश में ये होता है कि पांचों पत्ते एक ही सूट के होते हैं, तो वो इस तरीके से बन गया है। दूसरा भी फिर हम कोशिश करते हैं कि एक और फ्लश बन जाए, तो बिल्कुल एक और फ्लश हमारा बन रहा है इस game के अंदर। तो ये यहाँ पे एक फ्लश और बन गया हमारा। फिर बाकी जो तीन पत्ते हैं वो हम ऐसे ही रख देते हैं, तो हो सकता है वो हाई कार्ड इसके अंदर हमारा हाई कार्ड वाला चल जाएगा। तो जैसे ही ये सारे बन जाएंगे तो हमको हमारे पत्ते कुछ पाँच पाँच और तीन के कॉम्बिनेशन में अलग अलग रख देने हैं। जैसे ये मैंने पाँच रख दिया है यहाँ पे, कि यहाँ फिर मैंने दोबारा से मेरे पाँच रख दिए और ये यहाँ पे मैंने तीन रख दिए। और ये पत्ते हम तभी खोलेंगे जब सभी players अपने पत्ते रख देंगे और उसके बाद एक साथ पत्ते खोलेंगे। जो ये पहला वाला कॉम्बिनेशन बनता है ना पाँच का, मान लो कोई प्लेयर ऐसा करे इस game के अंदर कि भाई अपना वाला जो कॉम्बिनेशन है वो पहला तो वो नॉर्मल बना दे और दूसरा वाला स्ट्रॉन्ग बना दे, तो वो ऑटोमेटिकली जो दूसरा वाला होगा वो फर्स्ट में कन्वर्ट हो जाएगा और फर्स्ट वाला जो है वो सेकंड में कन्वर्ट हो जाएगा। Game को फेयर बनाना पड़ता है इसके अंदर। और अगर आपको लगता है सामने वाले प्लेयर ज़्यादा टाइम लगा रहे हैं तो आप एक टाइम लिमिट भी रख सकते हैं कि इतने टाइम लिमिट में आपको पत्ते बनाने पड़ेंगे। उससे भी क्या है game के अंदर एक एक्साइटमेंट बनती है। तो बाकी जो players हैं वो भी अपने पत्ते रख देते हैं। तो यदि हम 2 players इस game को खेल रहे हैं तो दोनों प्लेयर आपस में पत्ते कंपैरिजन कर लेंगे, लेकिन चूंकि इस game को अभी तीन प्लेयर खेल रहे हैं तो इसका एक तरीका है इसको कंपैरिजन करने का। दो से ज़्यादा players इस game को खेल रहे हैं तो थोड़ा इसमें score काउंट करने का तरीका अलग है। तो पहले हम कंपैरिजन करेंगे पी टू के साथ में। तो मेरा बेस्ट फाइव क्या है, फ्लश। अब हम पी टू का देखते हैं बेस्ट फाइव क्या है, उसका है स्ट्रेट, तो हम जीत गए हैं इसके अंदर। फिर हम दूसरा हमारा बेस्ट फाइव कंपेरिजन करेंगे तो हमारे पास दूसरा भी फ्लश है, तो हम देखते हैं पी टू के पास, इनके पास टू पेयर है, तो फ्लश टू पेयर से बड़ा होता है, तो फिर हम भी जीत गए इसके अंदर। अब हम कंपैरिजन करेंगे तीसरा, हमारे पास भी कुछ नहीं है, और P2 के पास भी कुछ नहीं है, तो हम कंपैरिजन हाई कार्ड्स का कर लेंगे, तो हाई कार्ड में भी हम जीत गए। चूंकि हमारे तीनों हैंड्स बड़े हैं इसलिए हमको बोनस के तीन और मिलेंगे। तो P1 को छः पॉइंट्स मिल गए हैं। अब P1 कंपैरिजन करेगा P3 के साथ में। P1 अपना बेस्ट फाइव कंपैरिजन करता है P3 के बेस्ट से, तो हमारे पास फ्लश है तो हम जीत गए, इनके पास टू पेयर है। P1 अपना दूसरा वाला जो फ्लश है वो कंपैरिजन करेगा P3 के साथ में, तो इसके पास में भी टू पेयर है अभी भी, तो फिर हम जीत गए हैं। अब जो तीसरा वाला है इसमें जो हाई कार्ड है वो हमारा है और कुछ बन नहीं रहा है इसके अंदर, कि तीनों कॉम्बिनेशन भी हमने जीते हैं। P1 को तीन पॉइंट्स तो ऐसे मिल गए हैं और बोनस के तीन और मिलेंगे, तो छः पॉइंट्स दोबारा से मिल गए हैं। तो इस वाले के अंदर जो score मिला है P1 को वो मिला है बारह। तो P1 का score मिल गया है उसको छः प्लस छः। तो अब इस game में P2 सिर्फ कंपैरिजन करेगा P3 के साथ, क्योंकि P2 का P1 के साथ तो ऑलरेडी हो चुका है। तो अब हम देखते हैं पहला जो बेस्ट हैंड है उसके पास स्ट्रेट है, लेकिन P3 के पास में जो पहला हैंड है वो है टू पेयर, तो स्ट्रेट बड़ा होता है टू पेयर से, तो ये वाला हैंड जीत गया P2। अब दूसरा P2 के पास में टू पेयर है और P3 के पास में भी टू पेयर है। अब देखते हैं कि कौन बड़ा होगा। देखिए इसमें जो टू पेयर है वो इक्के इक्के का है और इनके पास जो टू पेयर है उसमें सत्ता सत्ता है। ऐसे ही इसका ये बेगम बेगम का है और ये दुक्का दुक्का का है, तो इसलिए P2 का ही टू पेयर जीता है इसके अंदर। अब हम तीसरे हैंड की बात करते हैं, तो इसके अंदर ये हो गया जो P2 है उसका जो हाई कार्ड है वो नौ है और तो कुछ बन नहीं रहा, लेकिन P3 का जो हाई कार्ड है वो बेगम है, तो इसलिए ये वाला जो हैंड है वो P3 का बेस्ट है। तो इसके अंदर दो हैंड P2 के बने हैं, तो इसलिए जो पॉइंट score, इसलिए जो score मिलेगा वो एक पॉइंट मिलेगा P2 को। जिसके भी बेस्ट दो हैंड होंगे उसको पॉइंट सिर्फ एक ही मिलता है। P2 को score मिल गया एक, और P3 का तो क्योंकि कंपैरिजन सबके साथ हो चुका है और उसको कोई score नहीं मिला तो जीरो। तो लास्ट में score कुछ इस तरीके से, P1 का 12, P2 का एक और P3 का जीरो। और आप इस game को ऐसे राउंड वाइज खेल सकते हैं कि भाई कितने राउंड खेलने हैं, हमको पांच राउंड खेलने हैं, या फिर पॉइंट वाइज खेल सकते हैं कि जिसके पहले 50 पॉइंट हो जाएंगे वो इस game को जीतेगा। चूंकि पोकर है तो आप इसके अंदर चिप्स वगैरह लगा के भी खेल सकते हैं।
दोस्तों आपको कैसा लगा Chinese Poker हमें जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और यदि आपको इसी तरीके की वीडियोस पसंद है तो the games unboxing चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much.